इस बार चालू सीजन में भी चीनी उत्पादन में महाराष्ट्र शीर्ष स्थान पर बना रह सकता है। महाराष्ट्र में इस सीजन पंद्रह अक्टूबर से गन्ना पेराई सीजन शुरू हो चुका है। आपको बता दें कि महाराष्ट्र ने उत्तर प्रदेश को पिछले सीजन में पछाड़ दिया था। वहीं हिंदुस्तान टाइम्स में प्रकाशित खबर के मुताबिक महाराष्ट्र चीनी आयुक्त शेखर गायकवाड़ ने कहा है कि गन्ना क्षेत्र लगभग पिछले साल की तरह ही है। हम पिछले सीजन की तरह रिकॉर्ड चीनी उत्पादन के साथ भारत में शीर्ष स्थान पर बने रहने की उम्मीद करते हैं। गायकवाड़ ने कहा है कि दो हज़ार इक्कीस बाईस में महाराष्ट्र में गन्ने का कुल क्षेत्रफल एक दशमलव चार आठ आठ मिलियन हेक्टेयर और दो सौ मिलें पेराई कर रही थी और इस साल यह आंकड़ा एक दशमलव चार आठ सात मिलियन हेक्टेयर और दो सौ तीन मिलों का है। पिछले सीजन चीनी का उत्पादन एक सौ सैंतीस लाख छत्तीस हजार टन था और हमें चालू सीजन में एक सौ अठतीस लाख टन की उम्मीद है। दरअसल महाराष्ट्र का चीनी उत्पादन और निर्यात दुनिया भर के कई चीनी उत्पादक देशों से बड़ा है। पिछले साल भारत ने दुनिया के सबसे बड़े चीनी उत्पादक और दूसरे सबसे बड़े निर्यातक देश के रूप में ब्राजील को पीछे छोड़ दिया था। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि इस बार भी महाराष्ट्र में चीनी उत्पादन भारत में शीर्ष स्थान पर रह सकता है। Bureau report, Market Times T V.